दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की असीम कृपा सब पर बनी हुई है। और जो है दोस्तों आप सबको गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं और अपने अपने गुरुओं को नमन करके जो है हम भी आज की वीडियो के साथ आपके साथ हाजिर हैं। और जो है दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है वो है जो लोग जैसे कहते हैं, बहुत सारे लोगों को मन में ये सवाल होगा कि आ, हमारे शरीर में जो है सवारी आती है और जो है हमारे शरीर में या पेशी आती है, हमारे शरीर में जो है कोई चीज़ बोलती है, खेल आती है, किसी भी तरह के अलग अलग जगहों के अलग अलग जो है शब्द हैं, अलग अलग तरह से वो प्रेजेंट करते हैं। तो यही चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ दोस्तों कि अगर आप भी झूमते हो या आपके शरीर के अंदर आपको लगता है कि आपके शरीर के अंदर जो है पॉजिटिव एनर्जी है या नेगेटिव एनर्जी है, वो आप कैसे पहचान सकते हैं। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल था और बहुत सारे लोगों ने जो है कमेंट करके भी बोला है। तो जो है आज की आपकी वीडियो जो है तैयार है। और जो है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र शक्तियाँ आपके परिवार की रक्षा करें और आपके घर में हमेशा सकारात्मक ऊर्जा का वास रहे, ऐसी कामना अपने इष्ट देव श्री बालाजी महाराज से करते हैं और अपने आराध्य गुरुदेव से करते हैं। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महेश्वरा गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। शंकर भगवान हमारे आराध्य गुरुदेव हैं, उनके श्री चरणों में कोटि कोटि नमन है। आज गुरु पूर्णिमा की आप सभी को हार्दिक बधाइयाँ। आप अपने अपने गुरु की जय जयकार कीजिए और गुरु का आशीर्वाद प्राप्त कीजिए। तो इनका जो कार्य है, इनका इन्होंने आज जो क्वेश्चन किया कि कई लोग जैसे कि खेलते हैं और खेलने के बाद उनको ये नहीं पता लगता, मेरे पास इस प्रकार के अनगिनत फ़ोन आ रहे हैं, वो कहते हैं कि मेरी मिसेज खेल रही है लेकिन ये नहीं पता लगता जी ये कि ये अच्छी चीज़ है या गंदी चीज़ है। तो हम किस प्रकार इस चीज़ों को जान सकते हैं कि वो चीज़ गंदी है या अच्छी है, और हमें पता नहीं है क्योंकि जो अनजान आदमी होता है वो इस चीज़ से वाकिफ नहीं होता, वो उसके सामने कई तरह के रूप पेश कर लेती है। तो वो क्या कई बारी पेशी में आकर वो क्या बोल देगी कि मैं काली हूँ।
हाँ हाँ मैं देख
अगर वो शंकर भगवान की किसी पेशी के पास आप लेके जाओगे तो वो क्या बोलेगा, मैं माँ शंकर जी का गण हूँ, और जो आप hanuman जी की लाओगे तो मैं दूत हूँ।
तो इस प्रकार के वो कहीं ना कहीं गुमराह कर देते हैं। गुमराह करने के साथ साथ वो आपको बचा रहता है, जिस जहां जाता है उसी प्रकार का वो कार्य कर देता है। अब जैसे बहुत से सिद्ध पुरुष या बहुत से गुरुदेव ऐसे होते हैं जो इन चीज़ों को देख लेते हैं, भाप लेते हैं, समझ जाते हैं कि ये चीज़ गलत है और इनको गुमराह कर रही है इतने समय से। तो मैं इसी चीज़ के ऊपर से एक पर्दा उठाने वाला हूं कि आप कैसे जाने कि आपके घर में कोई चीज़ खेल रही है और आपको उसकी बातों में आकर इस प्रकार के कार्य करते जा रहे हो।
हाँ, कुछ कुछ ऐसी भी हमें पता चली है बातें, लोग फ़ोन करते हैं तो वो कहते हैं कि जी हमने हमने बलि भी दी है, हमारे से मांगती है वो चीज़ें।
हाँ, तो ये यही चीज मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ऐसा होता है, देखो सकारात्मक ऊर्जा और नकारात्मक ऊर्जा, इस संसार में दो ऊर्जाएं काम करती हैं, अच्छी और बुरी, पॉजिटिव और नेगेटिव। इसी प्रकार से आपके घर में पॉजिटिव है या नेगेटिव है, उस चीज को मैं आपको बड़ी बारीकी से बताता हूं स्टेप बाय स्टेप कि क्या-क्या चीजें। अगर आपके घर में आप कंटिन्यू, मैं आज आपको नेगेटिव एनर्जी के बारे में बता रहा हूं कि नेगेटिव एनर्जी क्या कर रही है। मान लो कोई चीज खेल रही है और खेलने के बाद उस व्यक्ति के शरीर पर खेल रही है, जिस व्यक्ति के शरीर पर खेल रही है, और वो कहीं ना कहीं रोगग्रस्त भी है, बीमार भी रहता है, अधिक से ज्यादा तंग रहता है, शायद कई बार पेट की प्रॉब्लम रहती है या कहीं घुटनों में प्रॉब्लम रह रही है या कहीं कंधे भारी रहते हैं या सिर पर वजन रहता है, बहुत ही ज्यादा एकदम पहाड़ों जैसा वजन टूट जाता है, ऐसे शरीर पर आ जाता है।
शारीरिक कष्ट,
और वो बार बार आकर कहती है मैं आपके घर का देवता हूं, मेरे को ये चीज चाहिए, मुझे ये चीज चाहिए, समझ गए। बार बार आपके आकर आपके पास डिमांड रखता है, या बार बार कहता है मुझे बकरे की बलि दो या मुझे इस प्रकार की बलि दो। देखो ऐसा होता है, कई लोग सात्विक शक्तियों को पूजते हैं, कई तामसिक शक्तियों को भी पूजते हैं। कईयों के देवता तेज धार तलवार की धार जैसे होते हैं, कईयों के देवता नरम होते हैं और कईयों के देवता तेज धार के होते हैं। हिमाचल के साइड जो पहाड़ी इलाकों में भी कई ऐसे देवी देवता हैं जो तलवार की नोक पर चल रहे हैं, जैसे कि भैरव की या काल भैरव या कोई ऐसी शक्तियां जो होती हैं जो तेज धार की तरीके से होती हैं। तो उसमें क्या है कि अगर आप बार बार वो शरीर पर आ रही है और इस प्रकार की डिमांड रख रही है और शरीर अंदर से खत्म होता जा रहा है, शरीर अंदर से खत्म होता जा रहा है, तो वो चीज आपकी अच्छी नहीं है। आपके कुल को आज तो आपका शरीर पकड़ रखा है, कल को वो किसी और का शरीर पकड़ेगा। और घर के अंदर निरंतर झगड़े बने हुए हैं, निरंतर झगड़े बने हुए हैं कंटिन्यू। घर में कोई भी पॉजिटिव कार्य आप करते हो, कई भी पॉजिटिव कार्य करते हो जैसे कि, तो उसी प्रकार विचार नहीं मिलते।
विचार नहीं मिलते,
पूजा करने बैठते हो तो अचानक ही अंदर से क्रोध उत्पन्न हो जाता है, अंदर से क्रोध उत्पन्न हो जाता है, अपशब्द निकलने लग जाते हैं किसी के प्रति, और अंदर से सामने वाले व्यक्ति को ऐसा लगता है कि इसको मार देना चाहिए। इस प्रकार की विचार अगर उत्पन्न हो रहे हैं बार बार किसी के पति इस प्रकार के कार्य जो है उत्पन्न होते हैं, तो ये जो कार्य है ये गलत है। ये जो चीज है तो आपके शरीर के ऊपर अपना प्रकोप बनाए बैठी है और बार बार खेल कर आपको गुमराह करती है, मेरे को ये भोग लगाइए, मेरे को ये भोग लगाइए। देखिए, अगर आप देवता को भोग लगाते हो या देवी देवताओं को भोग लगाते हो तो उनकी कृपा आपके ऊपर निरंतर बरसती रहती है। इनका हिसाब उल्टा है, इनका जो काम है उल्टी तरीके का है। अगर किसी ऐसी शक्तियों को आप पूज रहे हो और उसको कंटिन्यू भोग देते जा रहे हो तो वो आपको सेफ नहीं करेगा, बल्कि और दूना तंग करेगा, क्योंकि उस भोग से वो और भी ज्यादा बलवान हो रहा है, बलवान हो रहा है और आपके ऊपर और भी ज्यादा वजन डालता जा रहा है। तो इस प्रकार की जो नेगेटिव एनर्जियां आती हैं शरीर के ऊपर, इसके इंडिकेटर्स होते हैं शरीर का कई अंग काम ना करना। जैसे कि शरीर के कई अंगों पे शरीर पर चीज है तो वो कहीं ना कहीं काम नहीं कर पाती, शरीर के अंगों के ऊपर कहीं ना कहीं वजन रहता है 24 आवर्स। और जब इस प्रकार की एनर्जी आती है तो ये आपको शुद्ध करवानी चाहिए, चाहे उसमें घर की चीज हो, चाहे कोई चीज आपके सिद्ध करी हुई आई हुई हो, या कई बार ऐसे लोग भी होते हैं कि कई अटपटी साधनाएं कर देते हैं, छोटी अप जैसे कि अप्सराएं साधना या कोई और भी इस प्रकार की साधना, तो उनसे संभलती तो है नहीं। कई बार बगैर गुरु के कार्य कर देते हैं तो उल्टी भी पड़ जाती है। तो उस प्रकार की एनर्जी जो होती है वो अलग तरीके की होती है। वो एनर्जी मैं इस चीज में नहीं लेकर अलग तरीके की वो एनर्जी है। मैं इसलिए वही बता रहा हूं कि आपके ऊपर प्रेत आ रहा है या प्रेत की सवारी है या प्रेत की कोई पेशी आ रही है या कोई अलग-अलग स्टेट की अलग-अलग लैंग्वेज है या फिर कोई खेल इस प्रकार की आ रही है जो या कोई घूम रहा है, तो इस प्रकार से, और उस व्यक्ति के अंदर 24 घंटे उसका सिर घूमता रहेगा, वजन रहेगा सिर पे, और इस प्रकार का कार्य उसके ऊपर रहेगा तो वो वजन रहेगा, शरीर शरीर अंदर से टूटेगा, जैसे कई हजार टनों का वजन शरीर के ऊपर आ गया।
घूम रहा है कोई।
अगर वो पेशी खा के खाना खाता है, खेलता है बुरी तरह, तो बाद में शरीर भी टूटता है। जैसे अब maa kali की शक्ति है, अगर वो शरीर पर आती है, अगर उसमें सकारात्मक ऊर्जा की तरीके से आ, आती है, वो कोई माता की कृपा सकारात्मक ऊर्जा के तरीके से आती है, तो कितना भी बंदा सिर मार ले, दो मिनट के बाद पेशी खाने के बाद हल्का हो जाएगा।
अगर नकारात्मक ऊर्जा की तरीके से आ रही है तो वो शरीर है पेशी के बाद ऐसा भारी रहेगा, ऐसा टूटेगा, और मान लो वजन रहेगा, और पेशी के बाद वो शरीर क्या होगा, मान लो चूर हो जाएगा।
चूर हो जाएगा,
और उसके बाद जब कोई गुरु की कृपा या कोई ऐसे मत्था टेक के या कोई भी कार्यक्रम करके मत्था टेकेगा, उसके बाद हल्का होएगा। जैसे कि किसी को कहा कि दरखास्त लगा दे या काली मिर्च खा ले, या जो भी हमारे जो कार्यक्रम होते हैं या कोई ऐसा कार्यक्रम हम पढ़ के देते हैं, उस प्रकार कार्य करते हैं, तब वो हल्का हो जाता है शरीर में। तब कहते हैं जी मेरे को तो ऐसा महसूस ही नहीं हुआ जैसे पेशी खाई है। तो देव शक्ति की कृपा इस प्रकार से शरीर पर मालूम महसूस होती है। फिर उसमें देव शक्ति की कृपा क्या होती है, जब आप पूजा करते हो अधिक से ज्यादा आपके अंदर आभासियां आती है, आपके आंसुओं की धारा निकल जाती है और आपका मन ही नहीं करता, मान लो पूजा से उठने का मन ही नहीं करता, मन करता है कि मैं बस पूजा करता रहूं। अगर आप राम नाम जप रहे हो तो राम नाम का निरंतर गुणगान कर रहे हो कंटिन्यू, आपका मन ही नहीं कर रहा कि मैं उठ रहा हूं, मेरा मन ही नहीं करता उठने का। शरीर में हल्कापन महसूस होता है आपको। जब आप आंख बंद करते हो तो आपको ऐसा महसूस होता है जैसे जमीन से दो फुट ऊपर हो। बेड पर सोते हो तो ऐसा महसूस होता है कि आपको जैसे लग नहीं रहा कि फूलों की छाया से हल्कापन महसूस रहता है शरीर के अंदर। और जो भी शरीर के जो कि जो कि जो देव शक्ति होती है वो इतने ही हिस्से पर आती है, इतने ही हिस्से के ऊपर वास करती है। जो प्रेत शक्ति होती है वो इतने ही हिस्से पर वास करती है,
कंधों पे।
इन पे, इन पे, इन पे, इन पे, इन पे, इन पे, जी इन चीजों पे देव शक्ति यहीं पर वास करेगी बस। उसको वो जो देव शक्ति होगी वो अलग ही तरीके की होगी। और जो सिद्धि की शक्ति होती है वो दिखने से भी नहीं दिखती किसके पास सिद्धि है, उसकी चाल ही अलग होती है, वो सामने वाले के समझ में जल्दी से आएगी नहीं। या कोई साधना की शक्ति है या कोई मंत्र की शक्ति है, किसी ने मंत्र सिद्ध किया हो या कोई हनुमान जी की सिद्धि प्राप्त की हो तो वो दिखने से भी नहीं दिख पाएगी। सिर्फ मैं उसको महसूस, वही देव पुरुष नहीं, उसको देव जो सद पुरुष होगा या जिसने कोई साधना करी होगी या अपने आप को तप से शरीर को तपाया होगा वही पहचान सकता है। या किसी के अंदर कोई देव पुरुष आए वही पहचान सकता है कि आपके पास देवता की शक्ति है, आपके पास देव शक्ति है। और वही उसी प्रकार से आप उस देवता को पूर्ण रूप से ताकतवर बनाइए, उसको निरंतर भक्ति दीजिए। जो इस प्रकार की कई संकट जो है गुमराह कर देते हैं। ये मैंने आपको सकारात्मक ऊर्जा के बारे में बताया है, नकारात्मक में मैंने हिंट दिया है आपको। और अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके ऊपर इस प्रकार की चीजें आ रही हैं तो आपको इनको शुद्ध करवाना चाहिए।
कई बार क्या होता है कि हम जैसे कि कोई चीज हमारे घर में आ गई, हम उसको क्या करेंगे कंटिन्यू। ऐसे ही मेरे पास एक केस आया था बाहर से, पहाड़ी इलाके से, तो उनके अंदर खेल पड़ती थी, पूरा खेलती थी वो। तो उसमें खेल कर वो कहती थी कि भैया इनके अंदर कोई देवी आती है। कहते चलो ठीक है, आप तो जानते हो। <laughs> तो वो जब देवी आती है तो मैंने कहा भाई देवी आती है, चलो ठीक है। अब देवी तो आती है, लेकिन वो लेडीज सूखती जा रही थी, शरीर की सुंदर थी, और बाद में वो लेडीज ऐसे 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 हो रही थी। मान लो दो साल के अंदर वो लेडीज सूख गई बिल्कुल। अब वो उसका घर वाला कहता है भैया एक घंटा रोज खेलती है, ऐसे पूजा करती है पर एक घंटा रोज खेलती है। मैंने कहा चलो भाई ठीक है। वो मेरे पास आए, आकर मैंने देखा, मैंने पूछा उससे भाई बताओ कौन हो आप? तो उन्होंने कहा कि मैं देव, अपनी मान लो पहाड़ी इलाके की भाषा में बोली, हाँ मान लो मान लो ऐसा वो उन्होंने बोला कि मैं देवी हूँ फलाना फलाना उस जगह से।
सरस्वती मतलब
मैंने कहा ठीक है। मैं कहा चलो देवी हो तो आप एक काम कीजिए, मेहंदीपुर चलने में तो आपको कोई बुराई नहीं। कहते नहीं मैं मेहंदीपुर नहीं जाऊंगी। मैं कहा क्यों जी, मेहंदीपुर में तो समस्त शक्तियां वास करती हैं, बालाजी महाराज की कृपा है और maa kali की भी कृपा है, शमशान काली भी है, शमशान भैरव भी है, श्री प्रेतराज सरकार भी है, समाधि वाले बाबा भी है और शंकर भगवान भी है। ऐसा कोई देवी देवता तो नहीं है जो मेहंदीपुर में ना हो। अगर आप चलो तो क्या जगह, हनुमान जी का मंदिर है, माता के तो आगे रहते हैं हनुमान जी। तो कहते नहीं मैं मेहंदीपुर नहीं जाऊंगी। जैसे ही मेहंदीपुर का नाम लिया और मेहंदीपुर जाने का करना, वो खेल पड़ी बुरी तरह खेल पड़ी। तो अब उसको हमने प्रार्थना करी अपने कार्यक्रम करके, वो चीका मारने लगी जोर जोर से, चीका मारने लगी। तो उसका घर वाला वहीं बैठा था, उसने अपने वीडियो शूट करी उसकी। मैंने कहा भाई देख ले तेरे को जो भी ऐसे बयान कर रही है, कल को कोई बात स्लिप हो जाए। शूट करी तो वो बोल पड़ी कि मैंने इनको इतने समय से गुमराह किया, ये था फलाना था, मैं कोई देव शक्ति नहीं हूँ, मैं एक फलानी जगह से ऐसे ऐसी चीज हूँ और वहाँ चु-, चुराए से ये टप रहे थे, इनके साथ लग गई और ये वहाँ जाते थे, ये वहाँ जाते थे, तो मैंने इनको उसी तरीके से इनको गुमराह करा रखा। और कम से कम ये लगा लो सात साल तक, सात साल तक वो इस प्रकार से गुमराह होते रहे। और दो साल में तो उसकी ऐसी हालत कर दी थी कि मान लो कई बार वो हॉस्पिटल, हॉस्पिटलाइज होगी। तो इस प्रकार की कई प्रकार की शक्तियां, मैं ये नहीं कहता कि किसी के ऊपर, किसी भाई के ऊपर अगर कोई कृपा आती है तो हर कृपा मारी नहीं होती है, समझ गए, लेकिन उसको समझना बहुत जरूरी है।
अगर उसको समझना बहुत जरूरी है।
हाँ, जैसे हमने नियमों की बताई है बात।
हाँ, जैसे हमने bala ji ke niyamon के ऊपर बताई है, ऐसे कृपा को अगर आप समझ जाते हो और उसको और भी ज्यादा बलवान कराते हो तो और भी ज्यादा आपके लिए बढ़िया रहता है। तो मैंने इस प्रकार की बताया है कि कौन सी चीज आपके ऊपर आ रही है, वो गलत है या सही है, तो इस प्रकार आप उसका चयन कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो Like कीजिए, Share कीजिए। Share करने से आप भी धर्म के कार्य में थोड़ा सा बढ़ोतरी का हाथ हो जाएगा आपका। चलो, जैसी आपकी इच्छा है, और मैंने जो ये वीडियो बनाई है दिल से बनाई है, और मैं यही बात बताता हूं कि आपसे कि महाभारत के रचयिता कौन थे, महाभारत किसने रची थी, एक बार को इसका जवाब आप देना कमेंट उसमें उत्तर में कि हाँ भी इन्होंने महाभारत रची थी। और ऐसे और भी आपके लिए अगर कोई क्वेश्चन माइंड में खड़ा रहता है, अगर आप चाहते हो कि गुरुजी इस प्रकार का, तो इस प्रकार का क्वेश्चन आप पर्सनली भी हमारे को भेज सकते हो। अगर आपके साथ कोई ऐसी घटना हो रही है तो उसको भी आप वॉइस रिकॉर्डिंग कर कर या लिख कर पूरी तरीके से उसको भेज सकते हो,
और बात कर ले तो ज़्यादा अच्छा है।
और बात कर ले तो ज्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों जय श्री राम, भक्तों जय श्री राम। बालाजी महाराज की भरपूर कृपा आपके ऊपर बनी रहे और गुरुदेव महाराज की भी कृपा आपके ऊपर बनी रहे। जय श्री राम।